उस पर दिल जान सब न्योछावर कर दो जो टिक सकता है। ये सहमना, सिकुड़ना, सिसकना, ऐसे क्यों जीना? ऐसा रखिए अपने आप को कि आज ही आपका सब कुछ छिन भी जाए तो भी आप पर एक सीमा से आगे प्रभाव ना आए। मिल रहा है गुलाब जामुन, खाए जाओ, कौन रोक रहा है? पर लत नहीं लगनी चाहिए। जो मेरा है वो छिन नहीं सकता, जो मेरा नहीं है वो कभी मेरा था ही नहीं। दोनों ही स्थितियों में मैं रोऊं क्यों? दूसरों के दिए पर नहीं चलना, न दूसरों के दान पर, न दूसरों के उधार पर। हमारी ज़िंदगी में हमारी हस्ती की खनक होनी चाहिए। अपने बाप का खा रहा हूँ, किसी और के बाप का नहीं। और मेरा एक ही बाप है, कौन? या तो ऊपर उंगली दिखा के उसको इंगित करते हैं या इधर। ये अच्छा सवाल है, करना चाहिए। जैसे फिल्मों में होता है ना, तुझे पता है मेरा बाप कौन है?
चरण स्पर्श आचार्य जी।
जी कहिए।
आचार्य, जीवन में कुछ भी समान नहीं है। जिसको उठने मिला है वो गिरेगा भी। पर मैं जब खुद को देखती हूँ तो मन उठने के समय में बहुत खुशी और घमंड से भर जाता है। साथ ही डर भी रहता है कि गिर ना जाऊं, क्योंकि उसके पीछे अजम्पशन ही होता है कि अगर गिर गई तो अंदर भी कुछ ऐसा है जो टूट जाएगा। तो इसीलिए उसको सिक्योर करने की कोशिश हर समय बनी रहती है। और ये चीज़ मैं अपने जीवन के छोटे-छोटे कार्यों में भी देखती हूँ कि ये पैटर्न बहुत ज़्यादा मैं फॉलो करती हूँ कि सब कुछ कंट्रोल्ड रखना चाहती हूँ, सब कुछ कैलकुलेटेड रहे पहले से ही। तो कैसे इस उठने और गिरने के चक्र से बाहर निकल?
डर सुरक्षा माँगता है, नियंत्रण माँगता है। देखे नहीं है कंट्रोल फ्रीक्स? वो अप्रत्याशा से बहुत डरते हैं। अप्रत्याशा माने कहीं कुछ अननुमानित ना हो जाए, कहीं कुछ अगणित ना हो जाए, अनकैलकुलेटेड, अनप्रिडिक्टेड। और जीवन में आप कितनी भी आशा कर लो और गणित लगा लो, जो होगा वो तो अलग ही होगा। महात्मा बुद्ध के पिता ने कितनी तो कोशिश करी थी, सचमुच उन्होंने बाप रे बाप कर दिया कि ये लड़का किसी भी तरह हाथ से निकलना नहीं चाहिए। हम्म? कहते हैं बचपन से ही लक्षण दिखाने लग गए थे, हम्म? पूत के पांव पालने में। तो आसपास के लोगों ने कहा कि अगर इसको आप बचा ले गए तो ये आज तक का सर्वश्रेष्ठ राजा निकलेगा। अद्भुत ये क्षमताएं दिखा रहा है, ज्ञान दिखा रहा, गुण दिखा रहा, तो इसको बचा ले जाओ, चक्रवर्ती निकलेगा।
बहुत कथाएं कहते हैं कि पहाड़ों से उतर करके कोई पंडित आया था, उसने देखा और कहा कि जैसा भी जो भी, और अगर इसको नहीं बचाया तो ये वैरागी हो जाएगा। तो इतनी कोशिश करी उनके पिता ने, जितना उनको भोग राग दे सकते थे सब दिया, दुखों से बचाया, जीवन के तथ्यों से दूर रखा, तो क्या होता है? कुछ नहीं। एक पल में हमारे द्वारा निर्मित सारा महल रेत की भीत की तरह फट से गिरता है। एक झोंका चाहिए हवा का, हम्म, कि जैसे कोई कितनी खुशी से अपनी सफलता का उत्सव मना रहा हो, सक्सेस की लेट नाइट पार्टी, और ये सब करके सड़क पार कर रहा था और गाड़ी ले गई। कितने पल लगे सब बदलने में, कितने पल लगे। तो बदल तो जाना ही है ना, जो बदल जाना ही है उसको क्यों रोकने की कोशिश करनी। जान लो कि ये नहीं टिक सकता, और जो टिक सकता है उसको जान दे दो। हम्म, उस पे दिल जान सब न्योछावर कर दो जो टिक सकता है। वो प्रक्रिया नेति नेति की है, उसको कैसे जान दी जाती है, उन सब से अपनी जान वापस खींचकर जो टिकेंगे नहीं पर जान बने बैठे हैं। प्रक्रिया नीति नीति की है। अगर उसको जान बनाना है जो टिकेगा, तो जो बाकी सब जान है इनको तो यही बोलो जा ना, हम्म, जाना को बोलो जाना। अब वो ज़रूरी नहीं है कि कोई व्यक्ति ही हो, आपके इरादे, आपकी आशाएं, आपकी उपलब्धियां, जो कुछ भी आपकी पहचान बना बैठा है उसको बोलो जा ना। समझ में आ रही है बात? ये सहमी हुई ज़िंदगी है, और सहमी हुई ज़िंदगी सिकुड़ी होती है और सिसक रही होती है। ये सहमना, सिकुड़ना, सिसकना, ऐसे क्यों जीना?
जब भीतर मिला ही हुआ है विवेक का कवच जो बचा कर रखेगा, तो बाहर सौ तरह के कवच क्यों पहनने? हम्म? जो लोग बहुत गर्म इनर पहन लेते हैं, थर्मल, जाड़ों का उदाहरण दे रहा हूं, उन्हें बाहर भी क्या मोटा कोट लादना पड़ता है? लादना पड़ता है क्या? और आते हैं ऐसे वाले, साइबेरिया की दुकानों में मिलते हैं, वहां से लेके आओ। वो एक अंदर पहन लीजिए शर्ट के, तो शर्ट के ऊपर कुछ नहीं पहनना पड़ता फिर। तो वो तो फिर भी बाहरी बात है कि शरीर के ऊपर पहन रहे हो। एक, एक इनर ऐसा होता है जो सचमुच इनर होता है, उसके बाद बाहर के किसी रक्षा कवच की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसके बाद खुलकर जियो, खुलकर खिलो, खुलकर खेलो, बेधड़क होकर के। हमारा कुछ नहीं छिन सकता, हमारा कुछ नहीं बिगड़ सकता। अब काहे के लिए नियंत्रण चाहिए, कंट्रोल चाहिए? ये जो सारी चिंता और परेशानी रहती है ना, ये स्वार्थवश रहती है। ये स्वार्थ है जो इतना चिंतित रखता है, क्योंकि स्वार्थ भी कहीं ना कहीं जानता है कि पूरा तो होने से रहा। स्वार्थ में स्व ही क्या है? अधूरा। तो स्वार्थ पूरा कहाँ से होगा कभी? स्वार्थ नहीं पूरा होता। कितना भी अपना आप स्वार्थ लहा लीजिए, स्व तो अधूरा ही रह जाता है ना। कभी हुआ कि कोई स्वार्थ पूरा हुआ, उससे आप भी पूरे हो गए? कभी हुआ? तो तमाम तरह के स्वार्थों के पूरे होने के बाद भी स्व तो अधूरा ही रह जाता है। तो डरा रहता है, वो ऐसे क्लच करता है, उसकी मुट्ठी हमेशा ऐसे बंद रहती है, हम्म, उसके जबड़े भिचे रहते हैं, उसके शरीर में तनाव रहता है, पकड़ना चाहता है। और कितना भी पकड़ लो, पकड़ी हुई चीज रेत की तरह उंगलियों के बीच से फिसली जाती है। फिर भी सीखता नहीं, कहता, और फिर रेत उठाता है, और मुट्ठी जितनी जोर से दबाओगे, रेत की जगह पानी का उदाहरण ले लो, कोई पानी मुट्ठी में पकड़ना चाहता हो, जितनी जोर से मुट्ठी भींचोगे पानी उतनी तेजी से निकलेगा।
हुँ? सागर के प्रति प्रेम चाहिए, बाकी जितना कुछ है उसके प्रति अनासक्ति। और अनासक्ति का मतलब दुराव नहीं होता, परायापन नहीं होता। अनासक्ति का यही अर्थ है कि तुमसे स्वार्थ का रिश्ता नहीं जोड़ेंगे, रिश्ता जोड़ लेंगे। अनासक्ति का मतलब यह भी नहीं है कि तुमसे कोई रिश्ता नहीं रखेंगे, तुमसे स्वार्थ का रिश्ता नहीं रखेंगे। स्वार्थ हम जानते ही नहीं, प्रेम हम जानते हैं, और प्रेम जिस एक से करा जाता है उससे है, बाकियों से कुछ नहीं। बाकियों से कुछ नहीं माने, बाकियों से स्वार्थ नहीं। लोग डर जाते हैं अनासक्ति का मतलब समझते हैं कि वो सब छोड़ छाड़ के भग जाएगा कहीं पर। काय को भग जाएगा? ये सब जिंदगी को दीमक की तरह चाट जाएंगे। चिंताएं, असुरक्षा, डर, कहीं कुछ अनपेक्षित ना हो जाए, जीने नहीं देंगे ये चीज़ें आपको। क्योंकि आप कितना भी रोको, जो अनपेक्षित है वो तो होगा, आपके हिसाब से तो नहीं चलने वाला जीवन। तो आप जीवन को कहो, तू जब मेरे हिसाब से नहीं चलता तो मैं तेरी बाट क्यों जो हूँ? जिसको अपने ही हिसाब से चलना है मैं उसका मुंह क्यों तकूं? फिर तू अपना काम कर, तू प्रकृति है, तू अपने हिसाब से बह। और हमको जिसका होना है हम उसके हो जाते हैं। हम पैदा हुए हैं सत्य के लिए, हम पैदा हुए हैं जानने के लिए, सीखने के लिए, मुक्ति के लिए, हम अपना काम करेंगे। हम्म? ऐसा रखिए अपने आप को कि आज ही आपका सब कुछ छिन भी जाए तो भी आप पर एक सीमा से आगे प्रभाव ना आए। ये नहीं होना चाहिए कि आपकी चीज़ें छिन गईं या रिश्तों में कुछ हो गया या इज्जत लोगों ने देनी बंद कर दी तो आपको लगे कि आपका अस्तित्व ही मिट गया। ये नहीं होना चाहिए। दुनिया जो चीज़ें दे रही है बढ़िया, अच्छी बात, मिल रहा है गुलाब जामुन खाए जाओ, कौन रोक रहा है, पर लत नहीं लगनी चाहिए। <laughs> आज चरण स्पर्श बोल रही हैं, कल चरण प्रहार भी कर सकती हैं। ना हमें चरण स्पर्श में कोई बहुत मज़ा आ गया, न चरण प्रहार से हम बड़े चिंतित हो जाने वाले। करिए जो करना है। समझ में आ रही है बात ये? अपने आप से पूछा करिए, सब कुछ चला भी जाए, सब कुछ, तो भी हम हैं ना, ठीक है। देखो सब कुछ चला जाए बुरा तो लगता ही है, कौन कह रहा नहीं लगता? हाँ, सुविधा भी टूटती है, भावों में भी दरार आती है, ये सब होता है, ठीक। लेकिन इस सब के बाद इतना रहे कि हम मिट ही नहीं जाएंगे। जो आपकी बॉटम लाइन है, जो आपका वर्स्ट केस सिनेरियो है, वो भी टॉलरेबल होना चाहिए। उसके बाद आप खुल के खेल सकते हो। आप कहते हो जो बुरे से बुरा हो सकता है वो भी सहनीय है, जो बुरे से बुरा है, जो वर्स्ट केस है, अगर वो भी सहा जा सकता है तो फिर ज़िंदगी स्वतंत्र हो जाती है। आफत उनकी रहती है जिनके वर्स्ट केस सिनेरियो में एक्सटिंक्शन लिखा होता है, मैं ही नहीं रहूंगा, वो pareshan हो जाते हैं। उनको फिर रात में नींद नहीं आएगी, उनको फिर न्यूरोसिस है और इंसोमनिया और नींद की गोलियां और ये सब चलता है उनका। हम्म, दुनिया की चीज़ों को सर मत चढ़ने दो, न मान को न अपमान को, न सुख को न दुख को। दावत है, दावत में कभी जाओ तो बहुत स्वादिष्ट कुछ मिल जाता है, कई बार जाओ तो पता चलता है कुछ भी नहीं है, ठीक। दावत में क्या मिलेगा आपका, उस पर होता है कुछ अधिकार? कुछ नहीं होता। कुछ बहुत अच्छा मिल गया तो हम कहाँ कह रहे हैं चूको, अच्छे से झाड़ दो सब कुछ, एक बार नहीं दो बार प्लेट भर भर के झाड़ो, कौन रोक रहा है? लेकिन कुछ नहीं मिले तो मन खट्टा मत करो, जी छोटा मत करो। नहीं मिला तो नहीं मिला, अब मिल गया तो अब ना चूक चौहान। आ रही बात समझ में?
जिसे कहते हैं ना लोक भाषा में, क्या उखाड़ लोगे? बस यही। अपने मन से पूछा करिए, क्या क्या? अस्सी नब्बे प्रतिशत तो जो हमारे डर होते हैं और सुरक्षा की जो हमारी हवस होती है वो निर्मूल है। वो डर भी काल्पनिक है, उनका यथार्थ से कोई लेना ही देना नहीं, तो वो तो वैसे ही हटा दीजिए। और जो 10-20 प्रतिशत बचेंगे डर, डर का मतलब होता है भविष्य की कोई कल्पना कि ऐसा कुछ हो जाएगा बुरा, यही डर होता है। जो 10-20 प्रतिशत बचेंगे भी, उसमें अपने आप से पूछिए, चलो अगर हो भी गया तो क्या बुरा लगेगा? मैं आपको सुपरमैन बनने को नहीं बोल रहा हूँ या सुपर वुमन की आप कहें कि नहीं मैं तो, मुझे मालूम है कुछ भी हो जाए मेरा कुछ नहीं बिगड़ता। बिगड़ता है, हम भी जानते हैं बिगड़ता है, हमारा भी बिगड़ता है, पर बिगड़ने की एक सीमा होनी चाहिए। हाँ बिगड़ेगा, पर इतना ही बिगड़ेगा। उसके नीचे क्या है? उसके नीचे हमारा आधार है, उसके नीचे आत्मा है, वहां कुछ नहीं बिगड़ता। सब छीन सकते हो, हमारा आत्मा थोड़ी छीन लोगे, वो नहीं बिगड़ता। मेरा सब कुछ छीन के कर दो सड़क पे खड़ा, मैं जो हूं वो थोड़ी छीन पाओगे। और जो कुछ तुमने छीना वो मेरे मैं होने की वजह से था मेरे पास, ठीक ठीक। तो जो असली चीज थी वो तो अभी भी है मेरे पास। और जो कुछ तुमने छीना अगर वो बस संयोग से था मेरे पास, तो फिर मैं रो क्यों रहा हूं अगर छिन गया? वो तो था ही संयोग से, मेरा नहीं था, उधार का था, चोरी का था, संयोग का था, मेरा नहीं था। तो अगर छिन गया तो मैं रोऊं क्यों? और अगर जो छिना है वो मैं की छाया है, मैं का उत्पाद है, मैं का परिणाम है, तो जो मूल चीज थी वो तो अभी भी मेरे पास है, मैं तो मैं रोऊं क्यों? किसी भी हालत में मैं रोऊं क्यों? अवधूत गीता में एक के बाद एक श्लोक आते हैं, हाँ हाँ, और सब अंत में बस एक सवाल पूछते हैं, तू रो क्यों रहा है? सबके जो ये आप लोग आज डालिएगा, आपका आज का काम है। एक के बाद एक श्लोक है जो यही पूछ रहे हैं, तू रो क्यों रहा है, तू रो क्यों रहा है, तू रो क्यों रहा है?
जो मेरा है वो छिन नहीं सकता, जो मेरा नहीं है वो कभी मेरा था ही नहीं। दोनों ही स्थितियों में मैं रोऊं क्यों? हम्म? चोरी का माल रखना बंद करिए, रातों को नींद अच्छी आएगी। चोर बेचारा कैसे चैन की नींद सोएगा? उसने कहीं कुछ चोरी की हो, उसकी तो नींद चोरी हुई है। चोरी का माल रखना बंद करो और उधारी सब पटा दो। उधार का माल रखोगे हमेशा खटका लगा रहेगा कि लेनदार कभी भी आ सकता है, रहेगा ना? तो उधार के माल को मैं कहना बंद करो, मेरा कहना बंद करो, वो तुम्हारा नहीं है। और जानते हो तुम्हारा नहीं है। ये देह भी उधार की है कि नहीं है? भैंसे वाले भैया कभी भी आ सकते हैं, देह उनकी है। देह से इतना जुड़कर जिएंगी तो नींद नहीं आएगी। जो चीज़ दूसरों की है उसको अपना कहना बंद करो, जो चीज़ संयोग की है उसको अपना कहना बंद करो। संयोग ने दी थी, संयोग ही लेकर जाएगा। हाय टूट गई मोरी जोड़ी, हैं, टूट गई तोर जोड़ी, अरे जिन जोड़ी तिन तोड़ी। तेरी कौन सी जोड़ी थी रे? जैसे जुड़ी थी वैसे ही टूट गई, संयोग से वो मिला था, संयोग से बह गया, आप काहे के लिए? मुझे मालूम है आपद क्षण में भावना इतनी जोर की उठती है कि ज्ञान पीछे हो जाता है, लेकिन फिर भी इतना तो रखिए ना कि मन एकदम ही विक्षिप्त ना हो जाए। सर पे उधार चढ़ा हो नींद आएगी? कहीं से चोरी करके लाए हो और माल दबाए हो पलंग के नीचे, नींद आएगी? इसलिए हमें नींद नहीं आती और इसलिए हम को खटका लगा रहता है और बार बार देखते हैं कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गई। नियंत्रण हमें इसीलिए चाहिए। सुरक्षा की मांग उसको ही होती है जो पराई चीजें पकड़ के बैठा होता है। जिनको चिंता बहुत सताती हो वो अपने जीवन में झांकेंगे और देखेंगे चोरी कहाँ है, उधारी कहाँ है। हम्म?
चोरी का माल पकड़े रहने में आपको जो फ़ायदा होता होगा सो होता होगा। कीमत बहुत बड़ी देते हो आप। ठीक से हिसाब लगाओ, गणित साफ रखो, तो पाओगे कि ये चोरी उधारी पटा देने में ही मुनाफा है। जिससे चुराया उसको दे दो, और अगर नहीं दे सकते तो अपने घर के किसी कोने में छोड़ दो कि पड़ा रहे यहाँ पे, मेरा नहीं है। और उधारी तो जिससे ली है वहाँ तो जाके पक्का उऋण हो जाओ, ये आपका उधार ये लीजिए और ब्याज समेत वापस लीजिए, हमें नहीं रखना। जो मुक्त है सिर्फ वही मौज में है। बेईमानी है ना, छल है, कपट है। जो चीज़ अपनी नहीं उसको क्या रहे मेरी है। उस कपट की कीमत क्या होगी? Tanaav, चिंता। हम्म एक आदमी है बिल्कुल निखट्टू, कुछ उसमें कर पाने की कोई क्षमता नहीं, क्योंकि उसने क्षमता कभी विकसित करी नहीं, श्रम करना चाहता नहीं, लेकिन निखट्टू पूरा है, भीतर लालच भी बराबर का है पूरा। इसको कहीं पे मिल गया हजार का नोट, इसके लिए तो ऐसा हुआ जैसे बिल्ली के भाग से छींका फूटा। और एक दूसरा आदमी है, पुरुषार्थी है, श्रम करता है, उस दूसरे आदमी के लिए हजार के नोट का क्या वही अर्थ है जो इस निखट्टू के लिए है? वो कहा मेरे होने से ये हजार का नोट है, हजार चला भी गया तो मैं हूं ना, मैं हूं। दूसरी ओर इस दूसरे को जो निखट्टू को मिला है वो बस संयोग से मिला है, कोई आधारभूत कारण नहीं है प्राप्ति का, मात्र संयोग है। इसका अगर हजार छिनेगा तो दोबारा नहीं मिलेगा, क्योंकि मिलना संयोग था। तो ये बहुत डरा हुआ रहेगा कि हजार मिल गया कहीं छिन न जाए, इसकी उड़ गई रातों की नींद। लेकिन जो अपने श्रम से कमाता है, हम्म, उसके लिए तो ये हजार का नोट क्या है, कुछ नहीं। मैं तो काम करता हूं, उसी का बाई प्रोडक्ट है, सह उत्पाद है, पैसा आ गया था। मैं जो हूं मेरा काम जैसा है, मुझे उससे मतलब है, और मेरा काम मेरे होने पर आश्रित है। मैं रहूंगा, काम होता रहेगा, पैसा आता रहेगा, हजार आज है नहीं है, क्या करना है मुझे।
कोई पैसे के लिए मैं थोड़ी काम कर रहा हूँ। मेरा कर्म तो मेरे अस्तित्व की प्रतिध्वनि है। मैं हूँ तो मेरा कर्म है। उस कर्म से एक बाई प्रोडक्ट की, एक सह उत्पाद की तरह पैसा आ गया था। अभी हज़ार रुपया है तो है, नहीं है तो नहीं है। हम इसके लिए थोड़ी मर रहे हैं। निखट्टू के लिए हज़ार रुपया, और वो सचमुच मर जाएगा हज़ार रुपए के लिए, क्योंकि संयोग से मिला था। संयोग से मिला था और लालच बहुत है, आसक्ति बहुत है। दूसरी ओर ये जो पुरुषार्थी है, इसको प्रेम किससे है? अपने कर्म से, उस कर्म के परिणाम से नहीं। तो कह रहा है मुझे तो मेरे काम से मतलब है, काम मैं कर रहा हूँ, उस काम से हज़ार रुपये आ गया था, उस काम से हो सकता है हज़ार रुपये ज़्यादा भी आ जाए कल, उस काम से हो सकता है कुछ भी ना आए, कुछ भी नहीं आएगा तो भी मैं अपना काम थोड़ी छोड़ दूँगा। अगर हम किसी चीज़ को खोने को लेकर के बहुत आशंकित हैं तो बहुत संभावना ये है कि हम उस चीज़ के लायक भी नहीं हैं। हम्म? वो चीज़ इतनी बड़ी हो गई है हमारे लिए कि हमारी हस्ती उस चीज़ पर आश्रित हो गई है। और जो चीज़ आपके लिए इतनी बड़ी हो गई है, निश्चित रूप से वो चीज़ आपकी कमाई हुई तो नहीं है। ये तो आपका तुक्का लग गया है। दूसरों के दिए पर नहीं चलना, न दूसरों के दान पर, न दूसरों के उधार पर। हमारी ज़िंदगी में हमारी हस्ती की खनक होनी चाहिए। अपने बाप का खा रहा हूँ, किसी और के बाप का नहीं। और मेरा एक ही बाप है, कौन? या तो ऊपर उंगली दिखा के उसको इंगित करते हैं या इधर। हम्म? मुझे इधर कहना पसंद है। इसके होने से हमारा वजूद है, दुनिया के होने से हमारा वजूद नहीं है। तो क्यों डरे? कहते हैं ना हम जनभाषा में किसी के बाप की खाते हैं। हमें जो मिला है हमारे बाप से मिला है। माँ बोल लीजिए, जो बोलना, सत्य आत्मा जैसे बोलना, ये पाप है पराए माल को अपना कहना। हम्म, यही परधर्म है।
जो कहते हैं ना, पराई नार पराए धन पर नज़र मत डालो, हम्म, उसको और विस्तार दीजिए। जो कुछ भी पराया है उस पर नज़र मत डालो। मात्र पराई नारी या पराई धन ही क्यों, सब कुछ ही पराया है। जिसको तुम अपनी नारी कहते हो वो भी तो पराई ही है। एक दिन ऐसा आएगा कोई काहू का नाई, घर की नारी का कहें तन की नारी नाई। घर की नारी का क्या भरोसा है, जो तन की नारी है ये भी जाएगी। ये नारी माने ये नाड़ी, नारी अरे सब पराए हैं। घर की नारी भी पराई है और ये तन की नारी ये भी पराई है। तो क्या हम किसी का भरोसा किसी के, किसी पे नहीं जीते, हम अपने में जीते हैं। यही अध्यात्म है। पर पराए माल को गप करने में उस वक्त बड़ा मजा आता है, आता है कि नहीं आता है? और फिर उसकी जो कीमत देते हो तो फिर खून के आंसू रोते हो। लगातार याद रखो, यहाँ न कुछ अपना है न कुछ अपना करने की ज़रूरत है, क्योंकि अपने बाप की तरफ से हम पहले ही पूरे हैं, हम पूरे होके आए हैं। ठीक है, इस जगत में वस्तुओं का पूरा मेला है, भंडार है, गोदाम है, लेकिन हम करें क्या, हम तो पहले ही पूरे हैं। तुम हमें क्या दिखा दिखा के रिझा लोगे? दो कौड़ी की चीज़ें तुम्हारी, ये हमारे खेलने के लिए अच्छी हैं, हमारे जुड़ने के लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि हम तो पहले ही पूरे हैं। कोई रिझाए, कोई लुभाए, कोई डराए, मुस्कुराओ। जो रिझा रहा है वो कह रहा है तुम में कुछ जोड़ दूंगा, जो डरा रहा है वो कह रहा है तुमसे कुछ तोड़ लूंगा। दोनों मूर्ख हैं, दोनों को पता ही नहीं कि हमारा बाप कौन है। ये अच्छा सवाल है, करना चाहिए। जैसे फिल्मों में होता है ना, तुझे पता है मेरा बाप कौन है? हम्म, तुझे पता है मेरा बाप कौन है? और थोड़ा नारीवादी हूं तो कहते हैं तुझे पता है मेरी माँ कौन है? कैसे ही बोलिए, पर ये अच्छा है। दुनिया बाजार है, ये लुभाता भी है और डराता भी है। लुभाने आए कि डराने, बस ये बोलो।
न तुम हमें कुछ जोड़ सकते, न तुम हम में कुछ तोड़ सकते। हम पूरे हैं, पूरे, एकदम पूरे। बाकी खेलने कूदने के लिए तुम अच्छे हो, आओ तुम्हारे साथ खेल कूद लेंगे, उतना ठीक है। मस्ती के लिए ही तो है ज़िंदगी। अगर आप भीतर से पूरे हो तो बाहर बस मस्ती ही मस्ती है, मौज करो। पर किसी के साथ खेलना एक बात होती है और उससे डर जाना बिल्कुल दूसरी बात होती है। डर जाओ तो क्या खेलोगे, कुछ नहीं। हम जगत के साथ खेल भी इसीलिए नहीं पाते क्योंकि हम जगत से डरे हुए रहते हैं, या जगत के प्रलोभन में, लालच में रहते हैं, तो भी नहीं खेल सकते। मैं आपको एक गेंद दे रहा हूँ, लीजिए खेलिए। आप खेलेंगी ना गेंद दूँगा तो? खेलेंगी ना? मैं आपको गेंद दे रहा हूँ, गेंद है ये, लीजिए खेलिए। खेलेंगी ना? ये पंद्रह करोड़ की गेंद है, आप खेलिए। अब क्या करेंगी? आ, उनकी आवाज़ क्यों बंद कर दी है मेरी जान? हम्म ये, ये संभाल के खेलेंगे।
बात संभाल के खेलूँगी।
अच्छा, ये डेढ़ सौ करोड़ की गेंद है, खेलिए।
नहीं खेलूँगी।
हम जगत के साथ खेल भी इसीलिए नहीं पाते क्योंकि इतनी कीमत दे देते हैं उसको, डेढ़ सौ करोड़ का है। जो डेढ़ सौ करोड़ का होगा उसके साथ आप खेल नहीं सकते अब, भले ही वो गेंद हो, पर नहीं खेल पाओगे अब। हम्म अब ठीक है, ये ये गेंद दे रहा हूँ, खेलिए। खेल रही है। अरे गेंद नहीं था, ये ग्रेनेड था, हथगोला था जो उछाला था। खेलोगे? फिर से नहीं खेलोगे क्योंकि डर गए। डर जाओगे तो भी नहीं खेल सकते। जहाँ डर है वहाँ भी खेल नहीं है, और पैदा हुए हो खेलने के लिए, लेकिन खेल वही सकता है जो मुक्त हो। जो मुक्त नहीं है वो या तो डरेगा या भागेगा या बांधेगा, यही सब करेगा वो। समझ में आ रही है बात ये? किस लिए पैदा हुए हो? खेलने के लिए। पर खेलना मुफ्त नहीं मिलता, खेलने के लिए अहम की कीमत चुकानी पड़ती है। खेलना आपका अधिकार है जिसे अर्जित करना पड़ता है, मुफ्त का अधिकार नहीं है वो, वो अधिकार कमाना पड़ता है। कैसे कमाया जाता है वो? अपना दाम चुका के, जो अपने स्वार्थों का दाम चुका देगा, वो खेलने की पात्रता पालेगा। फिर उसको मौज आ जाती है, उसका तनाव हट जाता है, उसको नींद बढ़िया आती है, वो डरता वगैरह नहीं है, वो विपत्ति की स्थिति में भी चुटकुले मार देगा, वो परेशान भी हो जाएगा तो उसकी परेशानी एक सीमा से आगे नहीं जाएगी। हम्म? तो आज आप पता करोगे कि पराया माल कहाँ कहाँ गप कर रखा है आपने। पुलिस आए, डंडा बजा के आपसे चोरी का माल छीन ले जाए, इससे पहले उसको खुद ही वापस कर दो। हम्म?
ये भी दिखता है आचार्य जी की जितनी भी चीजें खुद के साथ जोड़ी हुई हैं ये बाहर से ही आ रही हैं और ये बाहर वालों को ही अ, किसी तरीके से अपना काम निकलवाने के लिए या स्वार्थवश या इम्प्रेस करने के लिए या फिर वो बाहर सब कुछ बाहर बाहर ही हो रहा है और पर धर्म पर ही चल रहे हैं, दिखता है ये।
एकदम साधारण सा नियम है ना, दूसरे की चीज़ है तो दूसरे की ही ना, उसके भरोसे कैसे जी लोगे? हम्म? दूसरों की दी हुई इज्जत, दूसरों का दिया हुआ पैसा, दूसरों के दिए हुए आश्वासन, इन पे भरोसा करना बंद करो। मान के चलो कि कुछ नहीं है, किसी ने कोई वादा किया है वो कभी भी टूट सकता है, कोई इज्जत दे रहा है वो कभी भी बेइज्जत भी कर सकता है, कुछ नहीं है। और है तो है, जब तक पड़ा है जीवन में तो ऐसे पड़ा है जैसे किसी दूसरे का माल कई बार हमारे घर में पड़ा होता है। होता है ना, कोई दूसरा कहीं जा रहा है तो कुछ दिनों के लिए आपको कुछ दे गया, तो आप उसको अपना थोड़ी मान लेते हो, आप उसका भोग थोड़ी शुरू कर देते हो। कोई कुछ दे गया आप उसको रख लेते हो, आपको पता है मेरे घर में रखा है पर किसी और का आएगा तो लौटा दूंगा, नहीं भी आएगा तो उसको नहीं लौटाऊंगा तो किसी और को लौटाऊंगा, पर अपना थोड़ी मानने लगूंगा इसको। दूसरों की दी हुई सब चीज़ों को याद रखो कि पराई है, उनका भरोसा नहीं करते, उनसे इतनी आत्मीयता, इतना तादात्म्य ठीक नहीं।
और दूसरों की चीज़ से खेल भी नहीं पाओगे। अच्छा ये गेंद दे रहा हूँ, खेल, अब आप भाग रही हैं, मैं गेंद दे रहा हूँ आपको।
<laughs>
दो गेंदें दी थी देखिए, अब तीसरी दे रहा हूँ। ये गेंद लीजिए, खेलिए, खेलिए इससे। ये साधारण है, ये ये डेढ़ सौ करोड़ वाली नहीं है, ये सस्ती गेंद है, पचास रुपए की, खेलिए। पर ये मेरी है, आपको दे रहा हूँ, खेलिए। खेल पाएंगी? क्यों?
क्योंकि दूसरे की है इसीलिए डर रहेगा कि बहुत संभाल के खेलनी पड़ेगी।
हाँ, तो दूसरे की चीज़ महंगी हो तो भी नहीं खेल सकते, दूसरे की चीज़ डरावनी हो तो भी नहीं खेल सकते, दूसरे की चीज़ कुछ भी ना हो, सिर्फ दूसरे की हो तो भी नहीं खेल सकते, क्योंकि दूसरे की है। मैं अपनी गाड़ी आपके घर खड़ी कर जाऊं, कुछ दिनों को जा रहा हूं, आपके यहाँ रख रहा हूं, आप उसको लेके निकल जाओगे क्या हज़ार किलोमीटर? कभी किसी वजह से आपको चलानी भी पड़ी तो आप बहुत संभल के चलाओगे कि इसमें खरोंच ना आ जाए, कुछ हो ना जाए, इसको वापस ला के रख दो भाई। खेल नहीं पाओगे ना। हम्म। चलिए अब अपनी गेंद का प्रबंध करिए। हम्म? तीन जब हट जाते हैं तो जो बचता है उसे अपना कहते हैं। अपना माने आत्मा, चतुर्थ, तुरीय। जाइए अब चौथे को खोजिए।
जाति हमारी आत्मा, गोत्र हमारा ब्रह्म। जाति हमारी आत्मा, गोत्र हमारा ब्रह्म। सत्य हमारा बाप है, मुक्ति हमारा धर्म रे साधो, मुक्ति हमारा धर्म। एक दिन ऐसा होएगा, कोई काहू का नाही। एक दिन ऐसा होएगा, कोई काहू का नाही। घर की नारी को कहे, तन की नारी जाहिर साधो, तन की नारी जाहि।
चाह गई चिंता मिटी, मनवा बेपरवाह। चाह गई चिंता मिटी, मनवा बेपरवाह। जिनको कुछ नहीं चाहिए, वो शाहन के शाह रे साधो, वो शाहन के शाह। बैद मुआ रोगी मुआ मुआ सकल संसार। बैद मुआ रोगी मुआ मुआ सकल संसार। एक कबीरा नाम मुआ, जाके राम आधार रे साधो, जाके राम आधार।
नमस्ते सर, मेरा नाम मुस्कान है, मैं दिल्ली विश्वविद्यालय की छात्रा हूँ। जन्म कर्मा च मे दिव्यम एवं यो वेत्ति तत्वता त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्मा मैति मामेति स्वर्जुना। तो आज हमने सीखा कि महानता कहीं बाहर से नहीं आती है, वो हमारे अंदर पहले से ही होती है। और हम सोचते हैं कि कोई आएगा वो समाज को सुधारेगा या चीजें ठीक करेगा, वो ताकत हमारे अंदर ही है और हमें ही उसको जगाना है। और महान होने का अर्थ यही है, महान होने का अर्थ ही यही है कि वो महानता को सब में जगाना चाहता है और हमें किसी के भरोसे नहीं बैठना है, खुद ही जिम्मेदारी लेनी है चीजों की और किसी से भी आस नहीं रखनी है इस, इस बात की।